नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
गाजियाबाद में एक नौकरानी बिजनेसमैन के किचन में टॉयलेट करती हुई पकड़ी गई। वो बर्तनों में टॉयलेट करती थी। आरोप है कि इसके बाद खाना बनाने में इसी यूरिन का इस्तेमाल करती थी। बिजनेसमैन का पूरा परिवार बीमार रहने लगा। शक हुआ तो बिजनेसमैन की पत्नी ने चुपचाप मोबाइल का कैमरा ऑन करके किचन में रख दिया। इससे उसकी हरकत कैमरे में कैद हो गई। बिजनेसमैन की पत्नी ने पुलिस से शिकायत की। इसके बाद नौकरानी को गिरफ्तार कर लिया गया। वह ऐसा क्यों करती थी, यह अभी तक साफ नहीं हो पाया है। पुलिस ने नौकरानी के खिलाफ संक्रामक रोग फैलाने की धारा में केस दर्ज किया है। मामला क्रॉसिंग रिपब्लिक थाना क्षेत्र की सोसाइटी का है। यह रियल एस्टेट कारोबारी परिवार के साथ रहते हैं। उनकी पत्नी ने एफआईआर में लिखवाया, महिला पिछले आठ साल से घर पर खाना बना रही है। कई महीनों से हमारा परिवार बार-बार बीमार हो रहा था। इलाज कराने पर भी आराम नहीं मिला। मुझे कई बार रसोई से टॉयलेट की बदबू आई। शक हुआ तो चौदह अक्टूबर को मैंने मोबाइल कैमरे की वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन करके उसे किचन में छिपा दिया। घरेलू सहायिका के जाने के बाद मैंने रिकॉर्डिंग चेक की तो मेरा शक सही निकला। वो रसोई के बर्तन में ही टॉयलेट करती पाई गई। इसके बाद उसी टॉयलेट से रोटियां बनाई। मुझे शक है कि ये काफी लंबे समय से चल रहा है। इसी वजह से मेरा परिवार बीमार रहता है। हमने जब नौकरानी से पूछा तो तुरंत घर से भाग गई।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।